Hello everyone, hi this is Simran. Class nine का हम बायोलॉजी का अपना फर्स्ट चैप्टर कर रहे हैं, that is improvement in food resources. और हम लोगों ने अपनी क्रॉपिंग पैटर्न कर रहे थे, जिसमें हमने फर्स्ट और सेकंड मेथड कर चुके थे, that is mixed cropping and intercropping pattern. और आज हम अपना थर्ड और लास्ट क्रॉपिंग पैटर्न करेंगे, वो है हमारा क्रॉप रोटेशन। क्रॉप रोटेशन ये मेथड आया क्यों? एक सिंपल सी बात है, जब हम एक ही क्रॉप को एक फील्ड पर काफ़ी टाइम के लिए यूज़ करेंगे तो जो फील्ड होगा, जो हमारा फील्ड होगी, उसमें क्या होगा कि किन न्यूट्रिएंट्स की, अगर सेम क्रॉप को यूज़ करोगे तो वो तो न्यूट्रिएंट्स जो उन्हें चाहिए होते हैं उस क्रॉप को वो लेगा ही सॉइल से, तो सॉइल में से एक पर्टिकुलर न्यूट्री न्यूट्रिएंट की डिप्लीशन हो जाएगी, ठीक है, डेफिशिएंसी हो जाएगी, और जो है डिजीज़, उस सॉइल में डिजीज़ और इंसेक्ट पेस्ट ये सब ग्रो होना शुरू हो जाएगा। इसीलिए क्रॉपिंग पैटर्न रोटेशन को आ, का यूज़ आया, ठीक है। तो क्रॉपिंग पैटर्न क्या होता है? The practice of growing of different crops on a field of land in a pre planned succession. जब एक, एक क्रॉप के बाद आप दूसरी क्रॉप लगाते हैं, ठीक है, मतलब कॉन्टीन्यूसली एक क्रॉप नहीं लगाते, बीच में आप दूसरी क्रॉप्स लगा लेते हैं, क्रॉप का रोटेशन करते हैं एक प्री प्लान्ड सक्सेशन के थ्रू, राइट, उसे बोलते हैं हम क्रॉप रोटेशन। क्रॉप रोटेशन जैसे अगर सपोजिंगली एक साल का रोटेशन लगाते हैं तो पहले आपने मेज़ लगाई, फिर मस्टर्ड लगा ली, फिर मेज़ लगाई, फिर मस्टर्ड लगा ली, इस तरह से राइस लगाई, वीट लगा ली, फिर नेक्स्ट सीज़न में आपने फिर राइस लगाई, फिर नेक्स्ट सीज़न में वीट लगाई, इस तरह से आप लोग क्या करते हैं, हम लोग कर सकते हैं क्रॉप रोटेशन। इसके थ्रू क्या होगा, हमारी एक ही पर्टिकुलर एक ही टाइप के न्यूट्रिएंट का डेफिशिएंसी भी नहीं होगी, डिजीज़ फ्री भी रहेगी सॉइल और इंसेक्ट और पेस्ट फ्री भी रहेगी, राइट। अब क्रॉप रोटेशन करते क्यों हैं? सॉइल की फर्टिलिटी इंक्रीज़ करने के लिए। और हम क्या करते हैं, ल्यूमिनस, एक ल्यूमिनस सॉइल लगाते हैं, उसके बाद हम वो क्रॉप को लगाया जाता है, ल्यूमिनस क्रॉप लगाने के बाद एक दूसरी क्रॉप को लगाया जाता है, उस क्रॉप को लगाया जाता है जो जिसकी हाई, जिसको हाई फर्टिलिटी चाहिए हो, ठीक है, ग्रो फर्टिलिटी लेवल जो हो जिसका ज़्यादा रिक्वायरमेंट हो, जैसे वीट का, ठीक है, तो हाई इनपुट चाहती चाहिए हो उसको, तो क्या करते हैं, शुगर केन, पोटैटो, इसको ग्रो कर दिया जाता है बिफोर लो इनपुट रिक्वायर्ड, ठीक है। तो अगर हम अगर हमने क्रॉप की सिलेक्शन करनी है क्रॉप रोटेशन के लिए, तो हमें क्या क्या चीज़ देखनी होगी? Availability of moisture through rain और इरिगेशन, ठीक है, सॉइल में या सॉइल में कह सकते हैं मॉइस्चर का जो अवेलेबिलिटी है वो हो रेन के थ्रू या इरिगेशन के थ्रू। जो न्यूट्रिएंट का जो स्टेटस है सॉइल के अंदर वो चेकआउट करने के लिए। अवेलेबिलिटी ऑफ इनपुट जैसे कि fertilizer, pesticides, human power and machine power, इन सब की चेक करने के लिए, ठीक है। ड्यूरेशन ऑफ क्रॉप शॉर्ट है या लॉन्ग है, जो हम क्रॉप लगा रहे हैं उसका जो हार्वेस्टिंग पीरियड है, हार्वेस्टिंग तक पीरियड है, सोइंग से लेके हार्वेस्टिंग तक, वो ज़्यादा है या कम है, ठीक है। मार्केटिंग में और जब उसकी प्रोसेसिंग फैसिलिटी क्या उस क्रॉप की अवेलेबल है या नहीं है, ये पाँच मेथड होते हैं जब हम एक क्रॉप को सिलेक्ट करते हैं क्रॉप रोटेशन के लिए, ठीक है। अब क्रॉप रोटेशन के लिए क्रॉप तो लगा ली, अब इसके एडवांटेजेस क्या हैं क्रॉप रोटेशन के? Control pest and weeds. Weeds क्या होते हैं? अनवांटेड प्लांट्स जो हमारी मेन क्रॉप के साथ लग जाते हैं, जिनकी रिक्वायरमेंट नहीं होती हमें, ठीक है। पेस्ट और वीड्स के ऊपर कंट्रोल रहेगा। Reduce the need of fertilizer, fertilizer का जो नीड है सॉइल को वो कम हो जाएगी। Several crops may be grown in succession with only soil preparation. काफ़ी सारी क्रॉप्स को हम कॉन्टीन्यूटी में लगा सकते हैं, एक क्रॉप हार्वेस्ट करी, फिर दूसरी क्रॉप लगा ली, फिर तीसरी क्रॉप लगा ली, इस तरह से। By alternation between deep and shallow rooted crops the soil may be utilized more completely. अगर हम एक ऑल्टरनेशन के थ्रू, ऑल्टरनेटिव मेथड के थ्रू हम डीप रूटेड क्रॉप्स को लगाएँगे तो सॉइल जो है वो कम्प्लीटली यूटिलाइज करेगा सॉइल को, ठीक है। Soil may be used utilized more completely. Crop rotation आपको क्लियर होगा, हो गया होगा I hope. यहाँ पे हमारा क्रॉपिंग पैटर्न कंप्लीट होता है। हम लोगों ने स्टार्टिंग में जब मैंने ये टॉपिक स्टार्ट किया था, हम लोगों ने टॉपिक किया था crop production and management, crop production management हमने कर रखी थी। हम लोगों का मेन टॉपिक था इम्प्रूवमेंट इन यील्ड, जिसमें हमारे थ्री मेन सब टॉपिक्स थे, crop production management, crop variety improvement, crop protection crop protection improvement management. हम लोग अपना फर्स्ट सब टॉपिक कर चुके हैं, that is crop production management. Next video में हम लोग स्टार्ट करेंगे क्रॉप वैरायटी इम्प्रूवमेंट, राइट। अगर आप लोगों को ये वीडियो पसंद आई है प्लीज़ इसे लाइक कीजिए, इसे ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर कीजिए and please do subscribe my channel. Thank you.